हेलो टू एवरीवन, हेलो साथियों, आज हम देखने वाले हैं क्लास टेंथ की एनसीईआरटी और एनसीईआरटी में आपका चैप्टर चल रहा था नेशनलिज्म इन यूरोप। उसमें से आज के टॉपिक में हम कवर करेंगे द एज ऑफ रेवोल्यूशंस 1830 टू 1848। उससे पहले हम आपको एक रिकैप दे देते हैं जिससे ये चीज़ क्लियर हो जाए कि हमने अभी तक के जो टॉपिक्स आए हैं या अभी तक का जो चैप्टर्स हुए हैं नेशनलिज्म इन यूरोप में जो सब टॉपिक्स हुए हैं उन सब टॉपिक्स में क्या-क्या बात की गई है। तो सभी बच्चा लोग रिकैप करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे और शेयर करना नहीं भूलेंगे। अब देखें, सभी साथियों को एक बार इस चीज़ को रिकैप करना है कि आपने सबसे पहले क्या पढ़ा। हमने सबसे पहले देखा था कि जब फ्रेडरिक सोरियो साहब की पिक्चर आई, वहाँ से फ्रेंच रेवोल्यूशन की कहानी को हम समझने की कोशिश करते हैं। आफ्टर दैट हम फ्रेंच रेवोल्यूशन को लेकर के आते हैं कहाँ तक, 1815 तक। 1815 में क्यों? क्योंकि यहाँ पर नेपोलियन का डिक्लाइन हो जाता है और नेपोलियन के डिक्लाइन होने के बाद से आप देखेंगे फिर से कंजर्वेटिव की गवर्नमेंट आती है और जब कंजर्वेटिव जब गवर्नमेंट आ जाती है तो जो फोर स्टेट उस टाइम पे जिन्होंने नेपोलियन को हराया था 1815 के टाइम पे, जिस टाइम पे डिक्लाइन ऑफ नेपोलियन बोला जाता है, तो वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि उन्होंने एक तरह से फिर से ऑटोक्रेटिक गवर्नमेंट की उन्होंने बात की, वहाँ से कंजर्वेटिव रिजाइम आया। तो अब आफ्टर दैट क्या होगा, आफ्टर दैट अब हमें देखना होगा कि 1830 से लेकर के 1848 के बीच में क्या हुआ, आखिर कौन-कौन से रेवोल्यूशन आए या क्या-क्या बातें हुई। तो आई होप रिकैप क्लियर हो गया होगा। तो आपको केवल अब यहाँ पर फोकस करना है कि 1830 से लेकर के 1848 तक क्या-क्या बातें हुई थी। तो इन कंजर्वेटिव रिजाइम, तो देखो अब कंजर्वेटिव रिजाइम्स आया, try to consolidate their power, liberalism and nationalism came to be increasingly associated with revolution in many regions of Europe such as the Italian and German states, the provinces of the Ottoman Empire, Ireland and Poland. यहाँ पर कहने का मतलब ये है एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग कि जब कंजर्वेटिव रिजाइम आता है, जब कंजर्वेटिव रिजाइम आता है तो आपको देखने को मिलेगा कि जो पावर है, या चाहे वो लिबरलिज्म के फॉर्म में हो चाहे वो नेशनलिज्म के फॉर्म में हो, ये जो आपके दो आइडियोलॉजी हैं, एक बोलो लिबरलिज्म और एक बोलो नेशनलिज्म, ये एक तरह से कंसोलिडेट होते हैं, आपस में जुड़ना चालू हो जाते हैं और एक रेवोल्यूशन का रूप ले लेते हैं। और ये सारी चीज़ें यूरोप के अंदर आप चाहे इटा-, इटली के अंदर देख लें, चाहे आप जर्मन स्टेट के अंदर देख लें, चाहे आप प्रोविंसेस ऑफ ऑटोमन एम्पायर्स के आयरलैंड एंड पोलैंड के अंदर देख लें।
तो जब आप इन चीज़ों को गौर से देखेंगे तो आपको नज़र आएगा कि जो लिबरलिज्म को फॉलो करने वाले लोग थे या जो नेशनलिज्म को फॉलो करने वाले लोग थे, उन लोगों में एक तरह से जो रेवोल्यूशन की आग है वो बढ़ती हुई चली जाती है। तो आप चाहे जिन स्टेट के अंदर देखेंगे, चाहे उन फोर स्टेट के अंदर देखें जिस टाइम पे जिन्होंने नेपोलियन को हराया था, ठीक है। These revolutions were led by the liberal nationalist. तो ये जो रेवोल्यूशन था किसके द्वारा जो है लेड किया गया, लिबरल नेशनलिस्ट थे जो belonging to the educated middle class elite, among whom were professors, school teachers, clerks, members of the commercial middle classes. देखिए, हमने स्टार्टिंग से इस बात को बहुत गौर से ध्यान दिया है कि जो मिडिल क्लास फैमिली थी या जो मिडिल क्लास के एलाइट लोग थे या जो middle class commercial middle class लोग थे जिनके पास पैसा था, तो उन्हें सोसाइटी के अंदर रिस्पेक्ट नहीं मिल रही थी। ये हमने स्टार्टिंग में ही देखा था फ्रांस रेवोल्यूशन के टाइम पे। अगर उन्हें रिस्पेक्ट नहीं मिल रही थी तो अब वहाँ पे क्या था, वहाँ पे बातें देखो, सिंपल सी बात है कि भाई इक्वालिटी की बात आई, उसके बाद क्या हुई, सिंपल सी बात आई जो फंडामेंटल बेसिक राइट्स की बात आई। तो आफ्टर दैट आप देखोगे कि जो कमर्शियल मिडिल क्लास था या जो आप कह सकते हैं middle class elite elite section था यूरोप के अंदर, उसने क्या किया, इस चीज़ को, इस मूवमेंट को, इस रेवोल्यूशन को लीड किया। क्या बात क्लियर है? The first upheaval took place in France in July 1830। अब यहाँ से बात को गौर से ध्यान देना कि अगर आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि जुलाई 1830 का रेवोल्यूशन क्या है, ये आपसे एक क्वेश्चन पूछ सकता है। अभी हम बताएंगे जुलाई 1830 का रेवोल्यूशन क्या है, आगे अभी कवर करेंगे। तो आपसे यहाँ से क्वेश्चन इस डेट के मेंशन पर भी पूछ सकता है, इस ईयर के मेंशन पे पूछ सकता है। तो the Bourbon kings who had been restored to power during the conservative reaction after 1815 were now overthrown by liberal revolutionaries who installed a constitutional monarchy with Louis Philippe at east its head. तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि जो बर्बन एम्पायर था या जो बर्बन किंग था जिसने आफ्टर द कंजर्वेटिव, जिस टाइम पे कंजर्वेटिव गवर्नमेंट आई तो आफ्टर द 1815 उन्होंने क्या किया था, उन्होंने जो भी पावर पहले एक तरह से कह सकते हैं ऑटोक्रेसी से लेकर के आप कह सकते हैं कि, अ, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की की साइड गई थी, तो फिर 1815 के बाद जहाँ से फिर कंजर्वेटिव जो है रिजाइम आया, जब कंजर्वेटिव रिजाइम आ गया तो आप इस बात को गौर से देखेंगे कि कंजर्वेटिव रिजाइम आने के बाद जो बर्बन एम्पायर था उसने फिर से ऑटोक्रेटिक गवर्नमेंट को स्टेबल कर दिया। जब उसने ऑटोक्रेटिक गवर्नमेंट को स्टेबल कर दिया तो 1830 के आसपास आप देखेंगे कि जो लिबरल रेवोल्यूशनरीज थे उन्होंने अगेन कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की की बातें की और कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की को लेकर के आए और अपने हेड के रूप में लुइस फिलिप को चूज किया।
क्या बात क्लियर हो गई? तो अब देखो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की क्या होता है। सिंपल सी बात है, जिस तरह से आप देखते हैं कि ऑटोक्रेटिक गवर्नमेंट होती है या मोनार्कियल गवर्नमेंट होती है। अब अगर मोनार्कियल गवर्नमेंट की बात करेंगे आप, तो आप मोनार्कियल गवर्नमेंट में क्या देखेंगे कि जो भी राजा का शासन है वो एक तरह से राजा की इच्छाओं पर डिपेंड करता है, विशेष पर डिपेंड करता है। तो ये बोल दिया जाता है कि जो विशेष ऑफ किंग है वही क्या है, वही शासन है। लेकिन अब यहाँ पर जो भी विश कॉन्स्टिट्यूशन की होगी, जो भी डिमांड कॉन्स्टिट्यूशन की होगी, जो भी मेंशन होगा कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, वो सारी बातें उस कंट्री के अंदर लागू होंगी। तो यानी कि वहाँ पर क्या आ जाएगी, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की आ जाएगी कि अब वहाँ पर संविधान का शासन है, ना कि किसी एक पर्टिकुलर इंसान का। क्या बात क्लियर हो गई? कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की क्लियर हो गया। When Franz sneeze Metternich once remarked the rest of Europe catch cold. तो आपसे यहाँ से भी पूछ सकता है क्वेश्चन कि मेटरनिच ने स्टेटमेंट ये बात किस बात पे बोली थी और क्यों बोली थी, क्योंकि ये स्टेटमेंट कहीं ना कहीं यूरोप के अंदर बहुत ज़्यादा एक तरह से सिद्ध होती हुई दिखती है, प्रूव होती हुई नजर आती है। The July revolutionary sparked an uprising in Brussels which led to Belgium breaking away from the United Kingdom of the Netherlands. अगर आप देखें जो आपका 1830 का जो, अ, कह सकते हैं रेवोल्यूशन हुआ यूरोप के अंदर, फ्रांस के अंदर, तो आप उसके रिजल्ट के फॉर्म में आप देखेंगे कि जो नीदरलैंड है, तो आप देखेंगे कि जो यूके था तो उसमें पहले नीदरलैंड वगैरह, बेल्जियम वगैरह ये सारी चीज़ें शामिल थी। तो यहाँ से आप देखेंगे कि बेल्जियम क्या हो जाता है, सेपरेट हो जाता है, जो कि हिस्सा था यूनाइटेड किंगडम और नीदरलैंड का। क्या बात क्लियर है? तो जो रेवोल्यूशन जुलाई के टाइम पे 1830 में कहाँ पर राइज होता है, अपराइजिंग इन ब्रुसेल्स, तो वो एक सिटी है ब्रुसेल्स, वहाँ पर अपराइज होता है और उसके रिजल्ट के फॉर्म में निकल के ये आता है कि बेल्जियम यूनाइटेड किंगडम से, नीदरलैंड से सेपरेट हो जाता है, ब्रेक हो जाता है। क्लियर हो गई बात। An event that mobilized nationalist feelings among the educated elite across Europe was the Greek War, Greek War of Independence. अब एक बात को बहुत गौर से समझना कि भाई ग्रीक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस कैसे, या ग्रीक का यहाँ पे कितना रोल रहा है। तो ग्रीस का आप देखेंगे कि एक बहुत बड़ा रोल यहाँ पे देखने को मिलता है। क्यों मिलता है यूरोप के अंदर, आप आज के टाइम पर भी देख सकते हैं। आज के टाइम पे कैसे देखेंगे, आज के टाइम पे आप जितना भी मिडिल ईस्ट का रीजन देख रहे हैं, उस मिडिल ईस्ट के रीजन में आपको सारी चीज़ें समझनी होंगी। अगर आप उस टाइम पर देखेंगे तो उस टाइम पर भी Greece had been part of Ottoman Empire, तो जो कि पा-, किसका पार्ट था, ऑटोमन एम्पायर का पार्ट था सिंस द फिफ्टींथ सेंचुरी। और कब से था, फिफ्टींथ सेंचुरी से। The growth of the revolutionary nationalism in Europe sparked off a struggle for independence amongst the Greeks which began in 1821। तो 1821 के टाइम से ग्रीस के अंदर इस चीज़ को लेकर के नेशनलिज्म चल रहा था, रिवोल्यूशन हो रहे थे, किस चीज़ को लेकर के, इंडिपेंडेंस को लेकर के। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो 1821 में जो एक तरह से कंट्री कह सकते हैं, एक तरह से आप कॉन्टिनेंटल एरिया कह सकते हैं, जो कंट्री कभी ऑटोमन एम्पायर का हिस्सा हुआ करता था, उस ऑटोमन एम्पायर के हिस्से में उस कंट्री के अंदर एक तरह से स्पार्क क्रिएट हो जाता है स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस के लिए। और यहाँ से एक तरह से आप देखेंगे जो शुरुआत है यहीं से देखने को आपको मिलेगी। तो nationalist in Greece got support from other Greeks living in exile and also from many West Europeans who had sympathies for ancient Greek culture. तो आपको ये भी देखने को मिलेगा कि जो भी लोग जो है एग्जाइल वगैरह में रह रहे थे, जो भी लोग, अ, अदर सेक्शन में रह रहे थे, अदर अदर एरियाज में रह रहे थे यूरोप के अंदर, उन सब के पास क्या हुआ, उन सब में यूनाइटेड आ गया, उन सब में क्या हुआ, यूनिटी आ गई, वो लोग एक दूसरे को सपोर्ट करने लग गए और उन्हें एक तरह से उनके एंशिएंट ग्रीक कल्चर के लिए सिंपैथी भी मिली। क्या बात क्लियर हो गई। Poets and artist lauded Greece as the cradle of European civilization and mobilized public opinion to support its struggle against the Muslim Empire. तो एक तरह से आप क्या देखेंगे कि जो ग्रीक कल्चर है उसके बेसिस पर अगर आप देखें तो जो पोइट्स हैं वहाँ के या जो आर्टिस्ट हैं वो लोग क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि Greece as the cradle of European civilization, यानी कार्डल ऑफ यूरोपियन सिविलाइजेशन का मतलब यहाँ पर ये होगा कि एक तरह से अगर आज की जो सिविलाइजेशन है, यूरोपियन सिविलाइजेशन है, या जो उस टाइम की यूरोपियन सिविलाइजेशन वहाँ से बननी चालू हुई, एक तरह से ग्रीस उसके लिए पालना साबित हुआ, यानी कि पालना है जहाँ पर यूरोपियन सिविलाइजेशन पली, जहाँ पर उसका कल्चर पला, जहाँ पर उसकी सारी बातें, कल्चरल एक्टिविटी या जो भी आप देखेंगे कि इनलाइटनमेंट वगैरह जो भी देखेंगे, तो इस तरह से आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि जो पोइट्स हैं या जो आर्टिस्ट हैं वो लोग क्या कहते हैं, उनका कहना है कि जो यूरोपियन सिविलाइजेशन है उसका पालना कौन है, उसका पालना ग्रीस है। क्या बात क्लियर हो गई। और इन लोगों ने क्या किया, इन लोगों ने सिंपल सी बात है पब्लिक ओपिनियन को मोबिलाइज किया और इसके सपोर्ट से इन्होंने मुस्लिम एम्पायर के अगेंस्ट में स्ट्रगल चालू कर दिया। क्लियर हो गई ये बात। The English poet Lord Byron organized funds and later went to fight in the war where he died of fever in 1824। अब देखिए यहाँ पर इतना क्रेज था इस चीज़ को लेकर के, नेशनलिज्म को लेकर के ग्रीस के, कि लोग जो अदर अदर कंट्रीज में रह रहे थे, जो अदर वेस्टर्न पोर्शन में रह रहे थे, वो लोग जा कर के ग्रीस में हिस्सा ले रहे थे, पार्टिसिपेट कर रहे थे। यानी खुद का पैसा कलेक्ट करो, खुद के पैसे से वहाँ जाना, फिर उसके बाद वहाँ पर पार्टिसिपेट करना। तो ऐसे ही एक इंग्लिश पोएट थे, इंग्लिश कवि थे, जो उनका नाम था लॉर्ड बायरन। मैं आपको एक बात बता दूँ, जो भी बच्चा टेंथ का बोर्ड लिखने जा रहा है यहाँ से क्वेश्चंस लॉर्ड बायरन के नाम पर भी पूछ सकता है, तो आपको लॉर्ड बायरन का नाम याद रखना होगा, ठीक है। तो लॉर्ड बायरन ने उस टाइम पे क्या किया, उन्होंने फंड्स को क्या किया, ऑर्गेनाइज किया और वहाँ पर जा कर के लेके गए उस फंड्स को या उसकी हेल्प से गए और 1824 के जो वहाँ पे मूवमेंट चल रहा था, जो वहाँ पे रेवोल्यूशन चल रहा था, उस पर पार्टिसिपेट उन्होंने की, ठीक है। Finally the treaty of Constantinople of 1832 recognised Greece as an independent nation. तो जब ये सारी बातें यूरोप के अंदर घटित होना चालू हुई और ऑटोमन एम्पायर का इन लोगों ने अपोज करना चालू किया, तो एक तरह से आप देखेंगे कि जो कॉन्स्टेंटी, जो आपकी कॉन्स्टेंटिनोपल की ट्रीटी है 1832 की, वहाँ से ग्रीस को एज अ इंडिपेंडेंट नेशन क्या करने लग जाया जाता है, ट्रीट करने लग जाया जाता है। उन्हें एज अ इंडिपेंडेंट नेशन की क्या मिल जाती है, आइडेंटिफिकेशन मिल जाती है, पहचान मिल जाती है। वो लोग क्या हो जाते हैं, उन लोगों ने स्वराज प्राप्त कर लिया। सिंपल सी बात, आपको यहाँ पे इतनी बात याद रखनी है। तो मैं आपको एक रिकैप दे देता हूँ इस पैराग्राफ के अंदर क्या-क्या बातें हुई हैं। देखिए सिंपल सी बात अगर आप देखेंगे तो आपको यहाँ इतना याद रखना है कि कंजर्वेटिव रिजाइम आया। कंजर्वेटिव रिजाइम्स ने क्या किया, लिबरल एंड नेशनल के जो नेशनलिज्म को मानने वाले लोग थे उन्हें कंसोलिडेट किया, उन्हें एसोसिएट किया, किस चीज़ के लिए, रेवोल्यूशन के लिए। अगर आप देखेंगे इन चीज़ों को कुछ आपको रीजन याद रखने, इटा-, इटली हो गया आपका, जर्मन हो गया, ठीक है, ये जो प्रोविंसेस थे उन पे ये सारी बातें आई, चाहे आयरलैंड एंड पोलैंड की बातें हों, तो इन सारी चीज़ों को, ये जो चीज़ें घटित होती रहीं, इनका रिजल्ट क्या हुआ, इनका रिजल्ट जब आप देखेंगे कि फ्रांस में जुलाई 1830 में आपको देखने को मिलेगा कि जो बर्बन किंग्स की जो डायनेस्टी थी जिन्होंने पावर को रिस्टोर किया था, वहाँ पर कंजर्वेटिव रिएक्शन के बाद अगर आफ्टर, अ, 1815 के देखेंगे तो वहाँ पर लिबरल रेवोल्यूशनरीज आ गए, वहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की की बात होने लग गई, लुई फिलिप्स को उन लोगों ने जो है अपना एज अ हेड मान लिया, ठीक है। तो ये सारी बात एक जो आपके यहाँ पे मेटरनिच ने बोली है कि the rest of Europe catch cold, तो सिंपल सी बात, ये बात एक तरह से पूरी तरह से प्रूफ होती दिखती है, क्योंकि बेल्जियम ब्रेक हो जाता है, बेल्जियम अलग हो जाता है, ठीक है, जो कि किंगडम ऑफ नीदरलैंड का पार्ट होता है। और उसके बाद अगर आप ग्रीक को देखेंगे तो ग्रीक ऑफ इंडिपेंडेंस में भी यही बातें निकल करके आएंगी कि वहाँ पर जो भी, अ, मिडिल क्लास था या जो भी नेशनलिस्ट थे उन लोगों ने उस चीज़ को लीड किया कि जो भी एक कंट्री या बोल सकते हो जो भी एक नेशन कभी ऑटोमन एम्पायर का हिस्सा हुआ करता था फिफ्टीन सेंचुरी से, वो हिस्से में एक तरह से स्पार्क क्रिएट हो जाता है और इतना ज़्यादा स्पार्क क्रिएट होता है 1821 के आसपास कि जो भी अदर कंट्रीज़ के लोग थे या जो उन्हें सपोर्ट करने वाले लोग थे, वो लोग यहाँ से क्या कर रहे थे, अपना अपना फंड कलेक्ट करके वहाँ पर जा कर के पार्टिसिपेट कर रहे थे कि भाई हमें पार्टिसिपेट करना है। तो यूरोपियन सिविलाइजेशन का cradle of the European civilization बोला जाता है ग्रीस को। यहाँ से भी आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, लॉर्ड बायरन के बेसिस पर भी क्वेश्चन पूछ सकता है, ट्रीटी ऑफ कंस्टेंटिनोपल के बारे में भी क्वेश्चन आपसे यहाँ से पूछ सकता है। तो क्या ये बात क्लियर हो गई? चलिए अब अगले टॉपिक की बात करते हैं। तो अगला टॉपिक कह रहा है the romantic imagination and national feeling. अब यहाँ पे दो बातें बहुत क्लियरली समझने की कोशिश करेंगे हम कि भाई रोमांटिक इमेजिनेशन का मतलब क्या है और एक तरह से नेशनल फीलिंग्स का मतलब क्या है। देखिए रोमांटिक इमेजिनेशन की अगर बात करेंगे हम तो रोमांटिक इमेजिनेशन में सिंपल सी बात आपको इतना समझना है कि यहाँ पर प्यार की बातें आएंगी, यहाँ पर लगाव की बातें आएंगी, यहाँ पर एक कुछ ऐसी फीलिंग्स की बातें आएंगी जिन एक जिन फीलिंग्स में लोगों को एक थ्रेड में बांधने की कोशिश की जाएगी। अब यहाँ पर देखिए जब सारी चीज़ें ये चल रही थी, जब वहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन की बात हो रही थी, जब वहाँ पर इक्वालिटी की बात हो रही थी, इक्विटी की बात हो रही थी, उन चीज़ों से हटके कुछ लोगों ने बोला भाई अब हम यहाँ पे ना तो इक्वालिटी की बात करेंगे, ना इक्विटी की बात करेंगे, ना यहाँ पे हम लोग जो है इकोनॉमिकल कंडीशन की बात करेंगे, हम ऐसा कुछ नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि जो एक इलेक्टेड सेक्शन है, मान लो ये सारी बातें कॉन्स्टिट्यूशन, इक्वालिटी, इक्विटी, ये सारी चीज़ें किसे समझ में आती हैं? जो एजुकेटेड सेक्शन होगा। बट जो अनएजुकेटेड सेक्शन है उसे भाई आप कैसे कलेक्ट करोगे, या जो अनएजुकेटेड सेक्शन है आप उसे कैसे एक थ्रेड में बांधोगे? तो उसका एक ही तरीका होता है कि भाई रोमांटिक इमेजिनेशन को आप क्रिएट कर दो, यानी कि रोमांटिक इमेजिनेशन के थ्रू आप नेशनल फीलिंग को ले आओ। यानी कि अब सिंपल सी बात यह है कि आप वहाँ कॉन्स्टिट्यूशन की बातें मत करो, आप ये बातें करो कि भाई हम अब देश के लिए लड़ेंगे, यानी अब हमारे अंदर देश प्रेम जगेगा, हमें वहाँ पर किसी से हिस्सेदारी नहीं चाहिए, हमें वहाँ पर एक जो है इकोनॉमिकली पार्टिसिपेशन नहीं चाहिए, हमें ये सारी चीज़ें ना चाहिए। ना चाह करके हम क्या करते हैं, हम अपने कल्चर के लिए लड़ रहे होते हैं। अगर आज हमसे बोला जाए as being a citizen of India, अगर हमसे बोला जाए मान लो हम या कोई भी अदर सेक्शन जो कि बहुत पिछड़ा हुआ है, एक तरह से देखें जिसके पास मान लो इकोनॉमिकल कंडीशन अच्छी नहीं है, या जो आप स्लम एरियाज वाले रीजन को ले लें, तो स्लम के लोग भी एक तरह से अगर देश पर बात आएगी तब भी वो लड़ना चालू कर देंगे। क्यों लड़ना चालू कर देंगे? क्योंकि वहाँ पर रोमांटिक इमेजिनेशन की बात है, वहाँ पर भारत माता की बात आएगी, वहाँ पर देश प्रेम की बातें आएंगी, वहाँ पर वंदे मातरम की बातें आएंगी, वहाँ पर हमारे देश की बात आएगी, वहाँ पर हमारे हिमालय जैसे जो स्वराज का एक झंडा हमारे पास है उसको लेकर के बातें आएंगी। तो सिंपल सी बात ये है कि romantic imagination I hope clear हो गया होगा। तो अनएजुकेटेड सेक्शन को ये सारी बातें कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की या राइट्स ये सारी चीज़ समझ में नहीं आती हैं। तो आपको अगर अनएजुकेटेड सेक्शन को क्या करना है, उसे कलेक्ट करना है, मोबिलाइज करना है, इंटीग्रेट करना है, तो आपको क्या करना होगा, आपको रोमांटिक इमेजिनेशन का सहारा लेना होगा। क्लियर हो गई बात। तो यहाँ पे हम क्या बात करेंगे, लव की बात करेंगे, फीलिंग्स की बात करेंगे, एक ऐसे फीलिंग्स के थ्रेड में लोगों को बांधने की बात करेंगे जिससे वो लोग देश के लिए लड़ें। तो the development of nationalism did not come about only through wars and territorial expansion. तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि जो डेवलपमेंट ऑफ नेशनलिज्म है वो केवल और केवल युद्ध से या टेरिटोरियल एक्सपेंशन से नहीं आता है। Culture played an important role in creating the idea of the nation. तो कल्चर का जो भी जो रोल है एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है जो आइडिया ऑफ नेशन में काम करता है। जैसे art and poetry, stories and music help express and shape nationalist feelings. तो अगर आप देखेंगे, जैसे आपने कभी कोई आर्ट देखा होगा, कोई पिक्चर देखी, जैसे हमने फ्रांस की फ्रेडरिक सोरियो साहब की पिक्चर देखी थी, कहीं आपने कोई कविता पढ़ी जैसे खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी, तो सिंपल सी बात आप क्या देखेंगे, उस पोएट्री में आपने देशभक्ति देखी, आपने एक मनोबल देखा, आपने एक दृढ़ता देखी, आपने एक संघर्षता देखी। अब वो पोएट्री क्या कर रही है, आपके प्रति, देश के प्रति जागरूकता पैदा कर रही है, उसकी फीलिंग्स पैदा कर रही है, देश के प्रति प्यार पैदा कर रही है, यानी देश के प्रति लगाव पैदा कर रही है। जैसे कोई दादा दादी हो, अब आपको कहानी सुनाना चालू कर दें, कोई ऐसी कहानी जैसे मान लो कि किसी की फैमिली, अ, किसी फैमिली से बहुत सारे लोग या काफ़ी लोग दादा पहले जो है आर्मी में रहे या उसके फिर फादर रहे या नेक्स्ट थर्ड जनरेशन उसकी आर्मी में है, तो आप वहाँ पर देखेंगे वहाँ पर कहानियाँ देशभक्ति की हो रही होंगी, हाँ हमारे दादाजी शहीद हो गए या जो भी कहानियाँ होंगी, तो वहाँ से आप क्या होंगे, आप एक तरह से देशभक्ति के थ्रेड में प्यार में जुड़ना चालू हो जाएंगे। म्यूजिक की बातें करें, है ना, माँ तुझे सलाम, तो सिंपल सी बात है माँ तुझे सलाम, तो आप हम हमें क्या किया जाता है, हमें एक रोमांटिक इमेजिनेशन में बांधने की कोशिश की जा रही है कि भाई जब भी देश की, नेशन की, राष्ट्र की बातें आएंगी तो हम एक हैं, हमें वहाँ पर इकोनॉमिकल कंडीशंस नहीं देखनी है, हमें वहाँ पर इक्वालिटी की कंडीशंस नहीं देखनी है, हमें केवल और केवल देखना है तो देश प्रेम। क्या बात क्लियर हो गई? तो आपको यह बात याद रखनी है कि art, poetry, stories, music help express the shape nationalist feelings. तो ये सारी चीज़ें एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती हैं जहाँ से नेशनलिस्ट फीलिंग्स को बांधने का काम चालू होता है। Let us look at Romanticism, a cultural movement which sought to develop a particular form of nationalist sentiments. Romantic artists and poets generally criticized the glorification of a region and science. तो यहाँ पर जो भी आपको रोमांटिक आर्टिस्ट मिलेगा तो वो बोलेगा कि भाई यहाँ पर आप अकल का दखल मत दो, क्या मत दो, अकल का दखल मत दो। वो लोग क्रिटिसाइज करते हैं इस चीज़ को लेकर के कि आप ग्लोरिफिकेशन ऑफ रीजन मत लाओ, आप साइंस को मत लाओ, आप वहाँ पे कोई भी टेक्निकल थिंकिंग मत लाओ, आप वहाँ पे कोई भी क्रिटिकल एनालिसिस मत लेके आओ, क्योंकि जो अनएजुकेटेड सेक्शन है, जो इलिटरेट सेक्शन है, उसके ये सारी चीज़ें समझ में नहीं आएंगी, उनके समझ में ये चीज़ें नहीं आएंगी। तो जो भी रोमांटिक आर्टिस्ट होंगे या जो भी उनको फॉलो करने वाले लोग होंगे या जो भी उनके थ्रू जो है नेशनलिज्म चाहते होंगे, रेवोल्यूशन चाहते होंगे, तो वो लोग इस चीज़ को क्या करते हैं, क्रिटिसाइज करते हैं, बोलते हैं भाई अकल का दखल मत दो यहाँ पे। क्या बात क्लियर हो गई? And focused instead on emotions, institu-, intuitions and mystical feelings. और किस बात पर फोकस करते हैं? वो इमोशंस पर फोकस करते हैं, उनका उन, उन लोगों का जो है इंस्टीट्यूशन पर फोकस होता है, मिस्टिकल फीलिंग्स पर फोकस होता है। Their effort was to create a sense of shared collective heritage, a common cultural past as the basis of nation. तो लोग क्या करते हैं, एक कलेक्टिव हेरिटेज को कि देखो हमारे देश की संप्रभुता, हमारे देश की सौंदर्यता, हमारे देश का कल्चर, हमारा रिलीजन, हमारा ये, हमारा वो, ऐसा था। क्या था? ऐसा था। जैसे बोलते भारत सोने की चिड़िया थी, आज नहीं है। क्यों नहीं है? वेल्थ ऑफ ड्रेन हुआ है ना, तो ड्रेन ऑफ वेल्थ हुआ। तो सिंपल सी बात है भाई कि जो हम लोगों को आज बताया जाता है वो एक क्या है, एक कलेक्टिव हेरिटेज है, और जो क्या करता है, बेसिस ऑफ नेशन के फाउंडेशन को बिल्ड करने में एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। क्या बात क्लियर हो गई? अब देखें, other romantics such as the German philosopher, अगर जॉन गॉटफ्राइड की बात करेंगे, John Gottfried Herder 1744 to 1803 claimed that true German culture was to be discovered among the common people, das Volk. It was through folk songs, folk poetry and folk dances that the true spirit of the nation was popularized. So collecting the recording, recording these forms of folk culture was essential to the project of the nation building. अब देखिए यहाँ पर एक फोल्क कल्चर का जो है एक बहुत ज़्यादा ट्रेंड चला। अब यहाँ पे फोल्क कल्चर का ट्रेंड क्या है? सिंपल सी बात ये है, फोल्क कल्चर का ट्रेंड ये है कि आप यहाँ पर देखेंगे कि जो इस टाइम पे पोएट्स होते थे, जो आर्टिस्ट होते थे, वो अलग-अलग जगहों पर जा करके, गांव में जा करके, छोटी-छोटी प्लेसेस में जा करके वहाँ के कल्चर को समझने की कोशिश करते थे, वहाँ के सॉन्ग्स को समझने की कोशिश करते थे। जैसे आज अगर हम देखें, हमारे पास लोकगीत होते हैं, है ना, अलग-अलग एरिया के हर जगह के लोकगीत अलग हैं, तो उस चीज़ को कलेक्ट करते थे ताकि ये चीज़ समझी जा सके कि एक कलेक्टिंग एंड रिकॉर्डिंग जो फोल्क कल्चर है उस चीज़ को समझा जा सके, उस चीज़ को प्रमोट किया जा सके, जिससे क्या हो, जिससे कॉमन पीपल के बीच में एक तरह से एक थ्रेड में बांधने की कोशिश की जाए। तो फोल्क डांस मतलब ये नहीं कि वहाँ पर जाकर के वो नाच के दिखाते थे, ऐसा कुछ नहीं समझना है आपको। केवल इतना समझना है कि वहाँ से जाकर के जो भी डाइवर्सिटी यूरोप के अंदर थी उस डाइवर्सिटी में इंटीग्रिटी ढूँढने की कोशिश की जा रही थी, उस डाइवर्सिटी को यूनाइट करने की कोशिश की जा रही थी थ्रू द रोमांटिसिज्म। क्या बात क्लियर हो गई? तो जो भी डाइवर्सिटी थी तो वो फोल्क कल्चर के थ्रू या folk poetry, folk dances, folk songs के थ्रू उन्हें क्या किया जा रहा था, उन्हें एक तरह से यूनाइट किया जा रहा था, इंटीग्रेट किया जा रहा था, ताकि उनका एक कलेक्टिव हेरिटेज निकल करके बाहर आ सके। क्या बात क्लियर हो गई? The emphasis on vernacular language and the collection of local folklore was not just to recover an ancient national spirit, but also to carry the modern nationalist message to large audience who were mostly illiterate. तो एक तरह से कहने का मतलब ये है कि जो भी फोल्क कल्चर था उसका केवल काम इतना नहीं था कि जो आपका एंशिएंट नेशनल स्पिरिट है उसे बस रिकवर कर रही हो, ऐसा नहीं था कि जैसे मान लो कोई भी बहुत पुरानी चीज़ है या हमारा कोई कल्चर बहुत पुराना जो है रहा हो, ओल्ड कल्चर रहा हो और उससे हमारा जुड़ाव रहा हो पहले के लोगों का, बट अब आज के लोग उसे ना जानते हों या उसे भूल रहे हों, वो चीज़ कहीं गुमशुदगी में गुम हो रही हो, उस चीज़ को कलेक्ट करना, यानी जो अदर अदर टाइप्स के लोग होते हैं, आर्टिस्ट होते हैं, सिंगर्स होते हैं, है ना, पोइट्स होते हैं, तो वो लोग क्या करते हैं, उस चीज़ को कलेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि जो फोल्कलोर था, जो जो लोकल फोल्कलोर था या जो भी फोल्क कल्चर था, उसका काम केवल और केवल एंशिएंट नेशनल स्पिरिट को कलेक्ट करना नहीं था या उसे रिकवर करना नहीं था, बल्कि साथ में एक तरह से मॉडर्न नेशनलिस्ट मैसेज को भी एक लार्ज ऑडियंस तक पहुंचाना था, जो एक लार्ज ऑडियंस इलिटरेट थी, पढ़ी लिखी नहीं थी, अनएजुकेटेड थी, जिसके समझ में इक्वालिटी, इक्विटी, इकोनॉमिकल कंडीशंस नहीं आती थी, जिनके समझ में साइंस, टेक्निकल एंड क्रिटिकल चीज़ें समझ में नहीं आती थी, क्रिटिकल एनालिसिस समझ में नहीं आते थे, उन तक एक मैसेज को पहुंचाना, एक नेशनलिज्म को पहुंचाना, एक नेशनलिस्ट को पहुंचाना, एक नेशनलिस्ट मैसेज को पहुंचाना, ये एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले कर रहा था उस टाइम पे फोल्कलोर। क्या बात क्लियर हो गई? चलिए, this was specially so in the case of Poland. अगर आप in the case of Poland के केस में देखेंगे, which had been partitioned at the end of the 18th century by the great powers Russia, Prussia and Austria, even though Poland no longer existed as an independent territory, national feelings were kept alive through music and language. आप देखें करोल कुरपिंस्की, इनके बेसिस पर भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। पहले हम इतने का मीनिंग क्लियर कर देते हैं आपको। यहाँ पर ये बोला गया है कि जो पोलैंड, पोलैंड जो कभी, अ, जो है रशिया, पर्शिया या ऑस्ट्रिया वगैरह के सेक्शन में हुआ करता था, उनका जो है हिस्सा हुआ करता था, वो एटीन सेंचुरी में जो है प-, पार्टीशन हो जाता है, अलग हो जाता है, सेपरेट कर दिया जाता है। केवल किस वजह से? इस पावर की वजह से, एक इस नेशनल मूवमेंट की वजह से, इस रोमांटिसिज्म की वजह से। क्या बात क्लियर हो गई? तो इवन आप देखेंगे तो जो पोलैंड है वो भी no longer existed as an independent territory, और जो बहुत लॉन्ग टाइम तक इंडिपेंडेंट टेरिटरी भी जो है, अ, एग्जिस्ट नहीं कर पाता है। क्या बात क्लियर है? तो national feelings were kept alive through music and language. तो जो भी नेशनल फीलिंग्स हैं उन्हें क्या किया जा रहा था, उन्हें म्यूजिक के थ्रू, लैंग्वेज के थ्रू उन्हें जिंदा रखने की कोशिश की जा रही थी लोगों के बीच में। अब देखिए जो करोल, अ, कुरपिंस्की हैं, फॉर एग्जाम्पल उनका लिया गया है celebrate the national struggle through his operas and music. तो उस टाइम पे ओपेरा एंड म्यूजिक जो है चला करता था, और इन्होंने जो, अ, जो करोल कुरपिंस्की हैं उन्होंने इस चीज़ को इसके थ्रू सेलिब्रेट किया, है ना। इस नेशनल स्ट्रगल को जो है इन्होंने through his operas and music turning folk dances like the polonaise and mazurka into nationalist symbol. तो इन्होंने क्या किया, उस सॉन्ग को, उस म्यूजिक को उन्होंने एक तरह से नेशनल डांस या फोल्क डांस जो कि पोलोनाइज है या मजूरका है, इन चीज़ों के सिंबल फॉर्म में उन्होंने कन्वर्ट किया या इन चीज़ों से उन्होंने सेलिब्रेट किया इस चीज़ को, ठीक है। Language too played an important role in developing nationalist sentiments. After Russian occupation the Polish language was forced out of schools and the Russian language was imposed everywhere. In 1831, an armed rebellion against Russian rule took place, which was ultimately crushed. Following this, many members of the clergy in Poland began to use language as a weapon of national resistance. अब एक बात को गौर से समझना, यहाँ पे बात क्या है, बात ये है कुल मिलाकर के जब पोलैंड एटीन सेंचुरी में अलग हुआ रशिया, पर्शिया या ऑस्ट्रिया की पावर से, तो आपको देखने को ये मिलेगा कि रशिया ने उसे फिर ऑक्यूपाई कर लिया। बट जब ऑक्यूपाई किया तो उसका मैटर क्या हुआ, रशिया ने वहाँ की पॉलिश लैंग्वेज को फोर्सफुली आउट करने की कोशिश की, यानी बाहर करने की कोशिश की स्कूल्स वगैरह से, और रशियन लैंग्वेज को इम्पोज करने की कोशिश की कि अब जो भी काम होगा, जो भी वहाँ पे बातें होंगी, जो भी गवर्नमेंटल ऑफिशियल वर्क होंगे, वो सारे रशियन लैंग्वेज में होंगे। इसका नतीजा क्या हुआ, इसका परिणाम कुछ यूँ निकला 1831 में कि एक रिबिलियन स्टार्ट हो, हो जाता है रशिया के अगेंस्ट, रशियन शासन के अगेंस्ट। और ये क्यों हो जाता है, क्योंकि जो एक जो है क्लर्जी वर्ग है उन लोगों ने जो लैंग्वेज को as a weapon of national resistance को तौर पे यूज किया।
तो यहाँ पे लैंग्वेज मैटर ये हो जाता है कि लैंग्वेज भी आप कहीं कहीं देखेंगे कि जो है language as a weapon, as a national resistance use की जाती है। तो लैंग्वेज का भी इम्पोर्टेंस होता है क्योंकि लैंग्वेज से इंसानों की फीलिंग्स, भावनाएँ, इमोशंस सारी चीज़ें जुड़ी होती हैं। इस वजह से जो पोलैंड के अंदर हुआ वो यूरोप के अंदर एक एग्जाम्पल के तौर पर साबित हुआ कि भाई लैंग्वेज भी एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है नेशनलिज्म के केस में। क्या बात क्लियर है? तो Polish was used for church gatherings and all religious instructions. As a result, a large number of priests and bishops were put in jail or sent to Siberia by the Russian authorities as punishment for their refusal to preach in Russian. The use of Polish came to be seen as the as a symbol of the struggle against Russian dominance. तो आप देखेंगे कि इसके रिजल्ट स्वरूप हुआ क्या, फिर रशिया ने अपनी डोमिनेंट पॉलिसी अपनाना चालू की और जो वहाँ पर निकल के प्राइस्ट वगैरह आए थे, बाइशॉप्स वगैरह आए थे, उन्हें जेल में डालना चालू कर दिया गया, उन लोगों को साइबेरिया वगैरह भेजना चालू कर दिया कि एजा जो है कि आप लोगों ने क्या किया है, आप लोगों ने रसिया रूल के अगेंस्ट बातें की हैं या रशियन, अ, के अगेंस्ट आपने ये सारे काम किए हैं और पॉलिश लैंग्वेज को आप लेकर के आए। तो ठीक है, तो जो, अ, the use of Polish came to be seen as the symbol of the struggle. तो आप देखेंगे जो पॉलिश लैंग्वेज है वो एक तरह से सिंबल ऑफ स्ट्रगल के रूप में निकल करके बाहर आती है, जो कि रशियन डोमिनेंस के अगेंस्ट होती है। क्या बात क्लियर है? तो लैंग्वेज भी एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले कर सकती है, आपको ये भी बात याद रखनी है। और यहाँ से आप रीजन ज़रूर ध्यान रखें, एग्जाम्पल्स के फॉर्म में बहुत ज़्यादा ध्यान रखें, चाहे वो आपकी मेंस आंसर राइटिंग हो, चाहे वो आपकी टेन एंड ट्वेल्थ की हो, आपको यहाँ से बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है। चलिए अब बात करते हैं hunger hardship and popular revolt की। देखिए hunger hardship and popular revolt का मतलब क्या है कि सिंपल सी बात यह है कि अगर हम देखें कहीं पर भी अगर वॉर हुए हैं या बैटल्स हुई हैं या रिबिलियंस हुए हैं तो कंट्रियों में डेवलपमेंट नहीं बल्कि एक तरह से बैकवर्डनेस आती है। चाहे आप जहाँ देख लें, अगर आज के टाइम पे देखेंगे आप आज के टाइम पे रशिया यूक्रेन देख सकते हैं और आज के टाइम पे आप इजराइल और हमास को तो देख ही सकते हैं, तो वहाँ पर बैकवर्डनेस आती है ना कि डेवलपमेंट आता है। अगर आज देखेंगे तो बोलेंगे इजराइल एंड हमास के अंदर भाई डेवलपमेंट थोड़ी आ रहा है, आज वहाँ बैकवर्डनेस आ रही है। ये कंट्रियाँ कई कई सालों पीछे चली गई, मतलब 20-50 साल आप कह सकते हैं इतना पीछे चली गई। तो in the eighteen thirties were years of great economic hardship in Europe. तो 1830 का जो ईयर था वो एक तरह से यूरोप में इकोनॉमिक हार्डशिप का था। The first half of the nineteen century saw an enormous increase in population all over Europe. In most countries there were more seekers of jobs than employment. Population from rural areas migrated to the cities to live in overcrowded slums.
Small producers in towns were often faced with stiff competition from imports of the cheap machine made goods from the England, where industrialization was more advanced than the continent. <clears throat> अब यहाँ पे बात क्या बोली गई है, ये यहाँ पर इतना बोलना चाह रहे हैं कि जो उस टाइम पर 1830 के अंदर अगर आप देखेंगे यूरोप के अंदर तो एक बहुत ज़्यादा हार्डशिप, इकोनॉमिक हार्डशिप देखने को मिलती है। वहाँ पर एम्प्लॉयमेंट की कमी देखने को मिलती है, यानी कि जितना एम्प्लॉयमेंट नहीं है उतने ज़्यादा जॉब लेने वाले लोग हैं। यानी कि सिंपल सी बात है, लोगों की पॉपुलेशन ज़्यादा है और एम्प्लॉयमेंट कम है। वहाँ से होता क्या है, वहाँ से अगर आप देखेंगे कि जो रूरल वाले लोग हैं, जो गाँव के लोग हैं, वो एक तरह से माइग्रेट करना चालू कर देते हैं सिटी की साइड में। अब जब ये माइग्रेशन बढ़ता है तो वहाँ पर स्लम्स वगैरह बनने चालू हो जाते हैं, यानी कि ओवर क्राउडिंग चालू हो जाती है और इस तरह से जो है competition from imports of the cheap machine made goods वगैरह आने लगना चालू हो जाती है जो है यूके के थ्रू, यानी कि जहाँ पर इंडस्ट्रियलाइजेशन आ चुका था इंग्लैंड के थ्रू। क्या बात क्लियर है? This was specially so in textile production which was carried out mainly in homes or small workshops and was only partly machinized. In those regions of Europe where the aristocracy still enjoyed power, peasants struggled under the burden of the feudal dues and obligations. The rise of food prices or a year of bad harvest led to widespread pauperism in the town and country. तो आप ये देखेंगे कि जो ये कंपटीशन चल रहा था या जो ये कंपटीशन आया जो यूरोप के अंदर, यूके के अंदर, यानी आप बोलेंगे कि जो यूके से इतनी ज़्यादा इंपोर्ट बढ़ गई कहाँ पर, फ्रांस वगैरह के अंदर, किस चीज़ में, टेक्सटाइल प्रोडक्शन में। क्यों? क्योंकि वहाँ पर जहाँ इंडस्ट्रियलाइजेशन आ चुका था इंग्लैंड के अंदर, वहाँ से क्या होने लग गया, वहाँ से चीप मशीन मेड गुड्स को उन लोगों ने इंग्लैंड से खरीदना चालू कर दिया। क्या बात क्लियर है? अब देखो सिंपल सी बात ये है यहाँ पर कि जो उस टाइम पर अगर देखेंगे पीजेंट स्ट्रगल वगैरह देखेंगे under the burden feudal dues के टाइम पे, ऑब्लिगेशंस वगैरह के टाइम पे, तो इन चीज़ों ने, इन चीज़ों ने क्या किया, इन चीज़ों ने फ्यूज प्राइजेस और आप देखेंगे कि बैड हार्वेस्ट यानी कि जो एग्रीकल्चर में भी बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट नहीं हुआ, ठीक है। इन चीज़ों ने क्या किया, इन चीज़ों ने एक तरह से लोगों के लिए हार्डशिप बढ़ा दी, एक तरह से लोगों के लिए तकलीफें इंक्रीज कर दी। क्या बात क्लियर हो गई? The year 1848 was one such year. Food shortage and widespread unemployment brought the population of Paris out on the roads. तो आप अगर देखेंगे 1848 के आसपास या 1848 में ये एक ऐसा साल साबित हुआ यूरोप के लिए जहाँ पर उन्हें फूड शॉर्टेज का सामना करना पड़ा, जहाँ पर उन्हें वाइड स्प्रेड अनएम्प्लॉयमेंट का सामना करना पड़ा, जहां उन्हें एक बड़े पॉपुलेशन सेक्शन को ना तो एम्प्लॉयमेंट मिल रहा था, ना खाने के लिए खाना मिल रहा था। और ये बात अगर आप देखेंगे तो पेरिस के अंदर मैक्सिमम पॉपुलेशन का रोड पर उतर के आ जाना इस बात का सबूत है कि 1848 में फ्रांस या यूरोप के अंदर क्या चीज़ें चल रही थीं। क्या बात क्लियर है? अब अगर यहाँ पर देखें तो barricades were erected and Louis Philippe was forced to flee. A National Assembly proclaimed a republic, granted suffrage to all adult males above 21 and guaranteed the right to work. National workshop to provide employment were set up. अब यहाँ से बात भाई आने लग जाएगी रिपब्लिक की। अब यहाँ से बातें चालू हो जाएंगी नेशनल असेंबली वगैरह की, यहाँ से सफरेज की बातें चालू हो जाएंगी। भाई सफरेज का मतलब होता है आपको राइट टू वोट, कि आप जिस टाइम पर, अ, 21 के होंगे आपको राइट टू वोट दिया जाएगा। आपको यहाँ सब गारंटी की बातें चालू हो जाएंगी, राइट टू वर्क की गारंटी है आपके पास, आपको नेशनल वर्कशॉप्स प्रोवाइड की जाएंगी, एम्प्लॉयमेंट सेटअप किए जा रहे थे। क्या बात क्लियर हो गई? अगर आप अर्लायल 1845 के देखेंगे तो जो weavers in Silesia had led a revolt against contractors who supplied them raw materials and gave them orders for finished textiles but drastically reduced their payment. तो आप यहाँ पर सिलेशिया वगैरह में भी एक मूवमेंट देखेंगे कॉन्ट्रैक्टर्स के अगेंस्ट। अब ये मूवमेंट क्यों था? ये मूवमेंट इसलिए था कि जो भी कॉन्ट्रैक्टर्स थे जो वहाँ के लोगों को रॉ मटेरियल दे रहे थे फर्निश मटेरियल में जो है, अ, कन्वर्ट करने के लिए, बट उनके साथ क्या कर रहे थे, उनकी पेमेंट रिड्यूस किए जा रहे थे। अब जब भाई सिंपल सी बात है, अगर एक बात बताओ, हम ही अगर अपने केस में देखें या आप लोग देखेंगे कि आपको सपोज करो आपकी पहले इनकम 100 रुपये थी, अब 100 रुपये कैसे मान लो 80 कर दी जाए, आपके 80 से मान लो फिर 60 कर दी जाए। अब होगा क्या, आपकी जो नीड्स थी वो पहले 100 में मान लो पूरी हो रही थी, नीड्स तो कांस्टेंट है, नीड्स आपकी कांस्टेंट हो गई, बट आपकी इनकम रिड्यूस होती जा रही है। तो अगर आप भी होंगे तो आप भी क्या करेंगे, आप भी वही करेंगे जो उन लोगों ने किया, जो उन लोगों ने किया था। उन लोगों ने रिवोल्ट कर दिया है ना कि भाई हम इतने में काम नहीं करेंगे, आप पेमेंट डाउन नहीं कर सकते। क्या बात क्लियर है? तो द जर्नलिस्ट विलियम, अगर जर्नलिस्ट विलियम की बात माने, वॉल्फ डिस्क्राइब्ड, ये डिस्क्राइब करते हैं the event is Silesian village as follows. तो कैसे थे? In these villages with 18,000 inhabitants cotton weaving is the most widespread occupation. तो अगर देखा जाए तो 18,000 इनहेबिटेड में जो कॉटन वेविंग का काम था ये एक बहुत वाइड स्प्रेड ऑक्यूपेशन था उस टाइम पे। The misery of the workers is extreme, the desperate need for jobs has been taken advantage of by the contractors to reduce the price of the goods they order.
तो इस चीज़ का फ़ायदा कैसे मिल रहा था, इस चीज़ का फ़ायदा उठा रहे थे वहाँ के कॉन्ट्रैक्टर्स। और क्यों उठा रहे थे, क्योंकि भाई पॉपुलेशन ज़्यादा थी, अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा था, एम्प्लॉयमेंट कम नहीं, कम, मतलब बहुत कम था, सिंपल ज़्यादा पॉपुलेशन ज़्यादा, काम था नहीं, तो लोग क्या कर रहे थे, एक ही काम को 10 लोग कर रहे हैं, सिंपल सी बात है। तो फ़ायदा कैसे होगा, कॉन्ट्रैक्टर को ही होगा या जो है उस इंसान को होगा जो उन्हें काम दे रहा है। क्यों फ़ायदा होगा, सिंपल सी बात है, उसे चीप लेबर मिलने की कोशिश होगी, बट कहीं ना कहीं अगर ज़्यादा चीप लेबर लेना भी एक तरह से लोगों को एक्सप्लॉइट करता है। अगर आप अपना फ़ायदा सोच रहे हैं, अच्छी बात है, बिजनेस में सबको फ़ायदा सोचना चाहिए, बट, बट आप किसी को एक्सप्लॉइट ना करें। बट वहाँ पर क्या होने लग गया, वहाँ पर एक्सप्लॉयटेशन चालू हो गया। इस चक्कर में क्या हुआ, वहाँ पर भी रिवोल्ट आपको देखने को मिलने लग जाएगा 1845 के आसपास। अगर on 4 June at 2 P M a large crowd of weavers emerged from their homes and marched in Paris up to the ma-, mansion of their contractor demanding higher wages. Wages. They were treated with scorn, the threats. Alternately, following this, a group of them forced their way into the house, smashed its elegant window panes, furniture, आप देखेंगे porcelain. Another group broken into the storehouses, plundered it of supplies of cloth which they tore to shreds. The contractor fled with his family to a neighboring village which, however, refused to shelter such a person. He returned 24 hours later, having requisitioned the army. In the exchange that followed, 11 weavers were shot. आप यहाँ पर इतनी सी बात को आपको समझना है कि जब ये बातें बढ़ने लग गईं, जब वेवर्स का एक्सप्लॉयटेशन इंक्रीज होने लग गया, जब उन्हें ज़्यादा एक्सप्लॉयट करने लग, करने लगे कॉन्ट्रैक्टर्स, तो कॉन्ट्रैक्टर्स थ्रू जब उनका एक्सप्लॉयटेशन बढ़ा तो लोग क्या करने लग गए, वो सिंपल सी बात है, रोड पर उतर करके आ गए, तोड़ फोड़ मचाने लगे, उनके खिलाफ अगेंस्ट में क्या कर दिया, रिवोल्ट कर दिया, ठीक है, उनके घरों में, उनके जो है जहाँ पर वो रह रहे थे, तो ये सारी चीज़ें वहाँ पर होना चालू हो गई। कुल मिलाकर के एक तरह से कह सकते हैं कि अपने राइट के लिए उन लोगों ने अपोज करना चालू किया और ये सारी चीज़ें 24 घंटे तक चली और 24 घंटे बाद ये सारी चीज़ें आर्मी के थ्रू शांत कराई गई और उसमें 11 वेवर्स की मौत आपको देखने को मिलेगी। क्या ये बात क्लियर है? अगर 1848 के the revolution of the liberals की बात करें तो पैरेलल टू द रिवोल्ट, अगर रिवोल्ट के एक पैरेलल देखेंगे एक अलग दुनिया आपको नजर आएगी। तो अब देखें Parallel to the revolt of the poor, unemployed and starving peasants and workers in many European countries in the year 14, 1848, a revolution led by the educated middle class classes was underway. Events of February 1848 in France had brought about the abdication of the monarch and republic based on universal male suffrage had been proclaimed. तो आप यहाँ पर ये सारी बातें अभी तक देख चुके हैं कि क्या-क्या बातें हुई थी। वही सारी बातें हैं कि मिडिल क्लास लीड करने आ, आ जाता है और यहाँ पर बातें हो जाती होने लग जाती हैं एब्डिकेशन ऑफ मोनार्की की, और सिंपल सी बात है वहाँ पर सफरेज की बातें होती हैं। और ये सारी बातें आपने अभी तक देखी हैं और हम देख चुके हैं और इससे पहले भी और अच्छे से क्लियर किया हुआ है। In other parts of the Europe अगर देखें where independent nation state did not yet exist, तो अभी तक जहाँ पर इंडिपेंडेंट स्टेटस या नेशन स्टेट्स एग्जिस्ट नहीं कर रहे थे, सच है जर्मनी अगर देखा जाए, इटली देखा जाए, पोलैंड देखा जाए, ऑस्ट्रो हंगरी देखा जाए, ठीक है, Austro Hungary empire, men and women of the liberal middle classes combined their demands for constitutionalism with national unification. तो जिन एरिया में अभी तक जो है नेशनलिज्म नहीं देखने को मिला था, वहाँ पर भी ये बातें उठने लग गई, डिमांड्स होने लग गई, मिडिल क्लास कंबाइन होने लग गया, डिमांड्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म की बातें होने लग गई कि भाई हमें कॉन्स्टिट्यूशन चाहिए, हमें क्या चाहिए, हमारे राइट्स की बातें चाहिए। वहाँ पर नेशनल यूनिफिकेशन की बातें आने लग गई कि भाई अब राष्ट्र की एकाग्रता की बात है, राष्ट्र के यूनिफिकेशन की बात है, राष्ट्र की एकता की बात है। क्या बात क्लियर है? राष्ट्र के एकीकरण की बातें यहाँ पर सामने निकल करके बाहर आने लग गई। ठीक है, they took advantage of the growing popular unrest to push their demands for the creation of a nation state on parliamentary principles, a constitution, freedom of the press and freedom of association. ये सारी बातें यहाँ पर निकल करके बाहर आने लग गई कि हमें कॉन्स्टिट्यूशन चाहिए, हमें फ्रीडम ऑफ प्रेस चाहिए, हमें फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन चाहिए, ताकि हम अपना एसोसिएशन बना सकें, हम अपनी बात को रख सकें, हम अपने कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो करें, जिससे हमारे राइट्स के प्रोटेक्शन पर ध्यान दिया जाए और हमारे राइट्स प्रोटेक्ट रहें। उन्हें भी लगने लगा कि एक तरह से अगर देखें ऑटोक्रेसी में राइट के प्रोटेक्शन नहीं मिल पाती, तो सिंपल सी बात है यूरोप के अंदर जिन सेक्शन में, चाहे वो जर्मनी रहा हो, चाहे वो इटली रहा हो, चाहे वो पोलैंड रहा हो, चाहे वो ऑस्ट्रो हंगरियन रहा हो, इन सारे एम्पायर्स के केस में अगर आप देखेंगे जहाँ पर लोग पहले अवेयर नहीं थे। अब उन लोगों ने क्या करना चालू किया, कर दिया, वहाँ पर लोगों ने अपने राइट्स की बात रखना चालू कर दी। उन्होंने बोला कि हमें कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म चाहिए, उन्होंने बोला हमें पार्टी पार्लियामेंट्री प्रिंसिपल्स चाहिए, और उन पार्लियामेंट्री प्रिंसिपल्स के बेसिस पर ही हम गवर्नमेंट को सपोर्ट करेंगे, अदरवाइज हम रेवोल्यूशन करते रहेंगे, हम अपने हक की मांग रखते रहेंगे, हम अपने हक के लिए लड़ते रहेंगे। ये सारी बातें वहाँ पर चालू हो चुकी थी, ठीक है। इन द जर्मन रीजन्स अगर देखें, a large number of political associations whose members were middle class professionals, businessman and prosperous artisans came together in the city of Frankfurt and decided to vote for all German National Assembly. तो आप देखेंगे कि ये सारे लोग जो मिडिल क्लास प्रोफेशनल थे, जो बिजनेसमैन थे, जो प्रॉस्परस, अ, आर्टिसंस थे, ये सारे के सारे लोग फ्रैंकफर्ट सिटी में कलेक्ट होते हैं, इकट्ठा होते हैं और डिसाइड करते हैं कि भाई सभी के लिए वोट होना चाहिए, सारी नेशनल असेंबली में वोटिंग होनी चाहिए। और उन 18 मई 1848 831 elected representative marched in a festive processions to take their place, places in Frankfurt Parliament, Parliament con-, convened in the Church of Saint Paul. तो आप यहाँ पर देखेंगे कि जो है एट मई, 18 मई 1848 को 831 इलेक्टेड मेंबर रिप्रेजेंटेटिव मार्च करते हैं और जा करके फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट में अपनी पोजीशन को गेन करते हैं। दे ड्राफ्टेड अ कॉन्स्टिट्यूशन, उन लोगों ने क्या किया, एक कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट किया for a German nation, German nation के लिए, to be headed by a monarchy subject to a parliament. तो, तो सिंपल सी बात है, मोनार्की से कहाँ बातें आने लग गई, पार्लियामेंट की बातें आने लग गई। When the deputies offered the crown on these terms of Frederick William IV, King of Prussia, he rejected it and joined other monarchs to oppose the elected assembly. तो वहां पर अगर आप देखेंगे पर्सिया के अंदर जो किंग था, जो राजा था, जिसको बोलते थे फ्रेडरिच विलियम फोर्थ, जो फ्रेडरिच विलियम फोर्थ था उसने क्या किया, उसने जा करके वहां से मोनार्की तो छोड़ी और उस मोनार्की को छोड़ करके जाकर के दूसरी मोनार्की ज्वाइन कर ली और वहां पर जाकर के क्या किया उसने, वहां से इलेक्टेड असेंबली का जो न्यू इलेक्टेड असेंबली थी उसका अपोज करना चालू कर देता है। While the opposition of the aristocracy and military became stronger, तो the social basis of parliament eroded. The parliament was dominated by the middle classes who resisted the demands of workers and artisans and constitu-, and consequently lost their support. In the end, troops were called in and the assembly was forced to disband.
तो the issue of extending political rights to women was a controversial one within the liberal movement in which large number of women had participated actively over the years. Women had formed their own political associations, founded newspapers and taken part in political meetings and demonstrations. Despite this, they were denied. अब देखें यहाँ पर बातें ये हैं कि जब ये सारी बातें होने लग गई कि वहाँ का राजा विलियम फोर्थ जा कर के दूसरे अदर मोनार्की को ज्वाइन कर लेता है और वहाँ से अपोज करना चालू कर देते हैं, तो यहाँ पर क्या होने लग जाएगा, यहाँ पर अरिस्टोक्रेसी वाले लोगों का अपोजिशन बढ़ेगा, मिलिट्री का जो है अपोजिशन बढ़ेगा, जो अपोजिशन मिलिट्री है वो लोग क्या करने लग गए, उन लोगों ने इस चीज़ को दबाने की कोशिश की, तो पार्लियामेंट इरोडेड होने लग गई। और पार्लियामेंट क्या थी, पार्लियामेंट जो है मिडिल क्लास के लोगों से डोमिनेंट थी, यानी कि वहाँ पर मिडिल क्लास सेक्शन ज़्यादा था, उन लोगों ने इस चीज़ का अपोज किया, है ना। डिमांड ऑफ वर्कर्स की बातें आई, आर्टिसंस की बातें आई और कंसिक्वेंटली ये सारी चीज़ें सपोर्ट खोते चले गए। क्या बात क्लियर है, क्या बात क्लियर हो गई। तो यहाँ से आप देखेंगे कि यहाँ से लेडीज या वुमेन ने भी पार्टिसिपेशन करना चालू किया था और इस पार्टिसिपेशन में आप देखेंगे कि उन लोगों ने पॉलिटिकल एसोसिएशन बना लिए थे खुद के, खुद के न्यूज़पेपर निकालने चालू कर दिए थे और जो पॉलिटिकल मीटिंग्स एंड डेमोन्स्ट्रेशन वगैरह में पार्टिसिपेट करना चालू कर दिया था। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो आपको देखने को मिलेगा नेक्स्ट टर्म में कि suffrage rights during the election of the assembly when the Frankfurt Parliament convened in the Church of Saint Paul, women were admitted only as observers to stand the visitors gallery. ठीक है, तो ये एक तरह से सेंट पॉल का आपको दिखाया गया है एक पिक्चर कि यहाँ पर जो वुमेन है वो एज अ गैलरी में खड़ी हुई है, एज अ विजिटर्स को यहाँ पर शो किया गया है, उन्हें एज अ विजिटर शो किया जाने की कोशिश की गई है। Though conservative forces were able to suppress liberal movements in 1848, they could not restore the old order. Monarchs were beginning to realize that the cycles of revolution and repression could only be ended by granting concessions to the liberal nationalist revolutionaries. Hence, इस प्रकार से अगर देखें तो in the years after 1848, the autocratic monarchies of the Central and Eastern Europe began to introduce the changes that had already taken place in Western Europe before 1815. Thus, serfdom and bonded labor were abolished both in the Habsburg domin-, dominions and in Russia. The Habsburg rulers granted more autonomy to the Hungarians in 1867.
तो आपको यही सारी बातें देखने को मिलेंगी कि जो है आप देखेंगे कि जो मोनार्कीज थी, जो उस टाइम पर आप देखेंगे तो जो इन चीज़ों को अपोज कर रही थी, जो लिबरलिज्म का अपोज कर रहे थे, जो इलेक्टेड गवर्नमेंट का अपोज कर रहे थे, उन लोगों को एक बात ये तो समझ में आ चुकी थी कि जो है जो भी ओल्ड ऑर्डर था उसे हम दोबारा रिस्टोर नहीं कर सकते या नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो ये सारी बातें आपको यहाँ पर निकल करके आएंगी, ये सारी बातें आपको समझ में आएंगी और आपको ये बातें याद रखनी होंगी। क्या I hope बात क्लियर होगी। I hope कोशिश करेंगे कि आपको और भी ज़्यादा क्लासेस आपको जल्द से जल्द मिले। तो thank you so much. आप सपोर्ट बनाए रखें, सब्सक्राइब करना ना भूलें, सब्सक्राइब जरूर किया गया चैनल को। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।